अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं Faluda. ये स्पेशली रांदेर में जब खाउसे बनाते हैं उसके साथ ये बनता है घरों में। ये उस तरह का Faluda है, सवैयों वाला नहीं है। मेरी रेसिपी की इंग्रेडिएंट्स लिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होती है, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। इसके लिए मैंने लिया हुआ है तकरीबन 500 ग्राम जितना मिल्क, 500 ml जितना मैंने मिल्क लिया हुआ है। वो ये ग्लास का साइज़ था, मैंने लिया हुआ डेढ़ ग्लास लिया हुआ है ये। इसको हमने पहले गर्म कर लेना है। sugar अपने टेस्ट के हिसाब से मिलाएंगे आप। मैंने साढ़े तीन टीस्पून जितनी ली हुई है। रेड food colour जाएगा इसमें, रोज़ eassnce जाएगा इसमें, और agar agar powder ये मैंने लिया हुआ है वन टीस्पून लेवल। इस तरह से मैंने इसको लेवल किया था। ये दूध में एक बॉयल आ चुका है। मैंने अलग से थोड़ा सा दूध लिया, इसके अंदर मैंने जो हमारा agar agar powder था ये मिक्स कर लिया। अब मैं इसमें मिला दूंगी। आप चाहे तो थोड़ा सा बचा के रखें और फिर इसको चेक कर ले आपको कितना गाढ़ा और कितना सॉफ्ट वाला Faluda चाहिए उस हिसाब से। आप ये देखिए इस तरह से बॉयल आ चुका है। अब मैं इसमें से थोड़ा सा ले लूँगी इतना और मैं फ्रीज़र में रख दूँगी। एक मिनट के अंदर मुझे पता चल जाएगा कि कितना मुझे सख्त और कितना नरम चाहिए। रोज़ का कलर, रेड कलर आप उतना मिलाएं जितना आपको पिंक और रेड चाहिए। ज़्यादा चाहिए तो फिर ज़्यादा मिलाइएगा। मेरे लिए इतना कलर काफ़ी है, मैं ज़्यादा नहीं मिलाऊंगी। एक ड्रॉप जितना मैंने मिलाया इसमें। ये देखिए मेरा Faluda जम गया है। मुझे इससे हार्ड नहीं चाहिए, इस तरह का हुआ है। और अब मैं इसके अंदर मिलाऊंगी तकरीबन हाफ टी स्पून जितना रोज़ eassnce और मैंने फ्लेम ऑफ कर दी है। ये देखिए हमारा Faluda बन के रेडी है। मैंने इसके ऊपर मलाई डाली हुई है। आप चाहे तो क्रीम भी डाल सकते हैं, बादाम पिस्ते डालना चाहे तो डाल सकते हैं, मगर इसके अंदर बादाम पिस्ते नहीं जाते। अब मैं इसको कूल डाउन होने के बाद फ्रिज में रख दूंगी ताकि पूरा अच्छे से हार्ड हो जाए। ये रेडी हमारा Randeri style Rose faluda. इसको आप बड़े बर्तन में भी सेट करके कट करके पीसेस में कभी कट कर सकते हैं। और अगर आपको थोड़ा सा सॉफ्ट चाहिए ये तो आप इसको थोड़ा agar agar powder कम मिलाइएगा। I hope आप ट्राई करेंगे, आपको ज़रूर से पसंद आएगा। Thanks for watching.